आयोजन में छेस सत्र में देश दुनिया से आई हुए मेडिया के लोगों ने हिसा लिया और देश के कई ज्वलंत मुद्धों पर मंथन किया स्टेट प्रेस क्लब अध्यक्षिधारीवाल ने बताया कि भारती पत्रकारीता महत्सों का आया जंग 14-16 अप्रेल को इंदोर में आयोजित किया गया जिसका रविवार को समापन हुआ इसमें 6-7 में तीन मास्टर क्लास के माध्यम से देश के समय समय ज्वलंत मुद्धों पर चर्चा की गई इस महत्सों में जो से अधिक संभादक और वरिष्ट पत्रकार शामिल हुए कारिक्रम में के अंतिम चरण में देश के प्रमुक सक्रिया प्रेस क्लब के अध्यक्ष की बैठकन लेकर एक तार्तम में इस्थापित किया और ताकि लोग मिल जूलकर काम कर सके इस तरह से यह पत्रकारिता महत्साओं का आज 15 वर्ष सपलता पुर्वक संभन हुआ लेकिन नेरुजी का पर्सनल करिश्मा के कारण और नान अलाइंड मुव्मेंट जो उन्होंने बनाया नासर और मार्शाल की टोके साथ तो उसका बहुत मुव्मेंट के सज़से थे बाद में इंडरेगांदी जबाई की एमर्जेंसी 1975 में उन्होंने इंपोस किये थे उस समय सारी दुनिया के वीडिया इंडरेगांदी के खिलाप लिखे के भारती पतकाईता महस्वाब का आयजन शुक्र शनी और अवियार को हुआ मुझे खुशी है कि इसमें हमने च्छे सत्रों में तीन मास्टर क्लासों के माद्दम से लगबग जित्ते समसामाई को जलन्त मुद्द्ध हैं उन पर बातचीत करी और लगबग सो से अधीक संपादक और वरिश्पत्यकार इस महस्वाब में इंदोर आये महसाओ में अंतीम चरण में हमने देश के प्रमुक सकरी प्रेस क्लब हैं उनके अध्यक्षों की भी बठक करके एक तार्तम में इस्तापित किया देश भर के जो बड़े प्रेस करें तो इस तरह से यह पुरा महसाओ लगातार इसका पंदवा वर्ष सफलता पुर्वक संपन हुआ और इस महसाओ के लिए विशेश रूप से आज लोकसबाद्यक्ष प्रधानमंत्री मुख्यमंती राजिपाल इन सबने भी शुपकामना प्रेशीत की है तो मैं सभी के सब्सक्राइब करता हूं और इन दोर के मिडिया विद्धार्थियों ने भी इस महसाओ में बलचल के भाग लिया यह भी इस महसाओ की एक बड़ी सफलता रही